Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को यूथ कंपटीशन का चैप्टर फोर गुफाओं की चित्रकला का क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। इसके पहले वाली क्लास में हम 50 क्वेश्चन तक सॉल्व करा चुके हैं। आज क्वेश्चन नंबर 51 से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 51 है, अजंता गुफाओं में गुफा संख्या डैश में मरणासन राजकुमारी नामक आकृति की चित्रकारी की गई है। ऑप्शन ए है एक, ऑप्शन बी है सोलह, ऑप्शन सी है सत्रह, ऑप्शन डी है नौ। मरणासन राजकुमारी का चित्रण अजंता की गुफा संख्या सोलह में हुआ है। ठीक है, गुफा संख्या सोलह का टाइम पीरियड 475 से 500 ईस्वी है। इस गुफा का संबंध वाकाटक व गुप्त काल से है। इसका निर्माण वाकाटक राजा हरिसेन के मंत्री वराहदेव ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफाओं की चित्रकारी में से किस चित्रकारी में हाथी भगवान बुद्ध का प्रतिरूपण करते हैं? ऑप्शन ए है छदंत जातक, ऑप्शन बी है पद्मपाणि, ऑप्शन सी है गंधर्व, ऑप्शन डी है मार विजय। तो हाथी का जो प्रतिरूपण स्वरूप है वो है छदंत जातक। ठीक है, यहाँ ये चंदता जातक छपा है, यहाँ होगा छदंत जातक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की गुफाओं के परिसर में तीस गुफाएं हैं, इनमें से पांच गुफाएं यानी कि गुफा संख्या डैश चैत्य है। ठीक है, ऑप्शन ए है नौ दस सोलह सोलह उन्नीस, ऑप्शन बी है नौ दस उन्नीस छब्बीस उनतीस, ऑप्शन सी है एक दो सोलह सत्रह तीस, ऑप्शन डी है सात दस तेरह छब्बीस उनतीस। तो चैत्य गुफाओं की संख्या है नौ दस उन्नीस छब्बीस उनतीस। ठीक है, यहाँ ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1819 ईस्वी में अजंता गुफाओं की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए है sir John Smith, option B है दयाराम साहनी, ऑप्शन सी है विलियम एरिक्सन, ऑप्शन डी है अलेक्जेंडर कनिंघम। तो उस 1819 ईस्वी में अजंता गुफाओं की खोज सर जॉन स्मिथ ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफाओं में कितनी शैली मिल सकती है? ऑप्शन ए है बारह, ऑप्शन बी है पंद्रह, ऑप्शन सी है बीस, ऑप्शन डी है पाँच।
तो अजंता गुफाओं में कितनी शैली मिल सकती है? 20 शैली मिल सकती है, ठीक है। भारत में अजंता सबसे प्राचीन कला शैली मानी जाती है जो बौद्ध धर्म से संबंधित है और इसमें 20 शैलियां मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्थर की मार विजय मूर्ति कला किस गुफा संख्या में स्थित है? ऑप्शन ए है 15, ऑप्शन बी है 20, ऑप्शन सी है 26, ऑप्शन डी है 10। तो मार विजय मूर्ति कला गुफा संख्या 26 से प्राप्त होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मपाणि चित्र में बुद्ध ने किस रंग का कमल धारण किया है? ऑप्शन ए है पीला कमल, ऑप्शन बी है नीला कमल, ऑप्शन सी है गुलाबी कमल, ऑप्शन डी है लाल कमल। तो पद्मपाणि चित्र में बुद्ध ने नीला कमल हाथों में धारण किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मपाणि चित्र का नाम पद्मपाणि है क्योंकि ऑप्शन ए है बंदर पक्षियों और किन्नर, ऑप्शन बी है हाथ में कमल, ऑप्शन सी है रंग और संरचना, ऑप्शन डी है सुशोभित ताज। पद्मपाणि चित्र में पद्मपाणि का मतलब है हाथ में कमल, और किस रंग का कमल है? नीले रंग का कमल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गुफाएं हीनयान दृष्टिकोण को दर्शाती हैं? ऑप्शन ए है 17 19 20, ऑप्शन बी है 1 2 16, ऑप्शन सी है 8 9, ऑप्शन डी है 8 9 10 12 13 15। तो इनमें से हीनयान गुफाओं गुफाएं कौन सी हैं? 8 9 10 11 12 13। वैसे तो कितनी संख्या है हीनयान गुफाओं की? 8 9 10 11 12 13, ठीक है। पर यहाँ पर ऑप्शन में ये दिया है तो ये वाला आपका सही हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के भित्ति चित्रों में निम्नलिखित में से किस गुण की कमी है? ऑप्शन ए है रेखीय परिदृश्य की, ऑप्शन बी है परिप्रेक्ष्य की बहुतायत की, ऑप्शन सी है गतिशीलता की, ऑप्शन डी है सम्मुखता नियम यानी कि लॉ ऑफ फ्रंटिलिटी की। तो अजंता के भित्ति चित्रों में रेखीय परिदृश्य की कमी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफाएं किस नदी के तट पर स्थित है? दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। तो ऑप्शन ए है बघोरा, ऑप्शन बी है कृष्णा, ऑप्शन सी है नर्मदा, ऑप्शन डी है गंगा। अजंता गुफाएं बघोरा नदी के तट पर स्थित हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकांश अजंता गुफाओं को कब चित्रित किया गया था? दिए गए विकल्पों से पहचान करें। ऑप्शन ए है वैदिक काल, ऑप्शन बी है वज्रयान काल, ऑप्शन सी है हीनयान काल, ऑप्शन डी है महायान काल। तो अधिकांश अजंता गुफाओं को महायान काल में चित्रित किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अजंता की गुफा संख्या सत्रह से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए है बेसंतर जातक, ऑप्शन बी है महाजनक जातक, ऑप्शन सी है हंस जातक, ऑप्शन डी है महाकपि जातक। तो इनमें से गुफा संख्या सत्रह का चित्र नहीं है महाजनक जातक, ठीक है, महाजनक जातक चित्र अजंता की गुफा संख्या एक का चित्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की भित्ति चित्रों से पहले किस गुफा में भित्ति चित्रण हुआ? ऑप्शन ए है बाघ, ऑप्शन बी है जोगीमारा, ऑप्शन सी है सिंघनपुर, ऑप्शन डी है एलिफेंटा। तो अजंता गुफाओं से पहले जोगीमारा गुफा में भित्ति चित्रण हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र अजंता की किस गुफा में है? ये क्वेश्चन देख लीजिए कितनी बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र अजंता की गुफा संख्या एक से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मपाणि बोधिसत्व कहाँ है? ऑप्शन ए है अजंता गुफाएं, ऑप्शन बी है बदामी गुफाएं, ऑप्शन डी है एलोरा गुफाएं, ऑप्शन डी है एलिफेंटा गुफाएं। देखिए पद्मपाणि बोधिसत्व का कितनी बार पूछा जा चुका है कि ये कहाँ है, तो अजंता गुफा में है, ठीक है। अजंता की गुफा संख्या एक में पद्मपाणि बोधिसत्व का चित्र प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1844 ईस्वी में सर्वप्रथम किस कलाकार ने अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की? ऑप्शन ए है रॉबर्ट गिल, ऑप्शन बी है अवनींद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है मुकुल डे, ऑप्शन डी है पर्सी ब्राउन। तो 1844 ईस्वी में सर्वप्रथम अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां रॉबर्ट गिल ने तैयार करी थी, ठीक है। और रॉबर्ट गिल ने अजंता के 30 चित्रों की अनुकृतियां तैयार की, जो अठारह ईस्वी के क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में लगी आग से नष्ट हो गई थी, ठीक है, जिसमें केवल पांच चित्र ही बचे हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की वे कौन सी गुफाएं हैं जिनमें आज भी चित्र मिलते हैं? ऑप्शन ए है एक तीन आठ पाँच छः दो, ऑप्शन बी है सात आठ ग्यारह छः उन्नीस बीस, ऑप्शन सी है एक दो नौ दस सोलह सत्रह छः, ऑप्शन डी है इक्कीस पच्चीस तेईस तेरह अठारह। तो अजंता की एक दो नौ दस सोलह सत्रह गुफाओं में आज भी चित्र प्राप्त होते हैं, ठीक है, यहाँ ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां कहाँ प्रदर्शित हुई? ऑप्शन ए है Jehangir art gallery Mumbai, option B है भारत कला भवन वाराणसी, ऑप्शन सी है Crystal Palace England, option D है इनमें से कोई नहीं। तो अजंता की सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में क्या हुई? प्रदर्शित हुई थी, ठीक है। और ये प्रतिलिपियां सर्वप्रथम किसने बनाई थी? तो रॉबर्ट गिल ने बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के चित्रों की चित्रण विधि क्या है? ऑप्शन ए है वॉश तकनीक, ऑप्शन बी है तैल रंग, ऑप्शन सी है पेस्टल रंग, ऑप्शन डी है फ्रेस्को तकनीक। अजंता के चित्रों की चित्रण विधि क्या है? तो है फ्रेस्को तकनीक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? तो अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाएं किससे संबंधित हैं? ऑप्शन ए है पंचतंत्र, ऑप्शन बी है जातक कथाएं, ऑप्शन सी है हितोपदेश, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाएं जातक कथाओं से संबंधित हैं, ठीक है। किससे संबंधित है? जातक कथाओं से संबंधित है। और कितनी जातक कथाओं का यहाँ पर अजंता गुफा में प्रयोग हुआ है, चित्रण हुआ है? तो पाँच सौ सैंतालीस जातक कथाओं में, ठीक है। जातक कथाओं की संख्या पाँच सौ सैंतालीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की गुफाओं की खोज कब हुई? तो अजंता की गुफाओं की खोज 1819 ईस्वी में किसने की? सर जॉन स्मिथ ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भिक्षुक बुद्ध का चित्र किस गुफा में चित्रित है? तो भिक्षुक बुद्ध का चित्र प्राप्त होता है अजंता गुफा से, ठीक है। अजंता की गुफा संख्या 17 से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल क्या है? ऑप्शन ए है चौथी शताब्दी, ऑप्शन बी है सातवीं शताब्दी, ऑप्शन सी है छठवीं शताब्दी, ऑप्शन डी है आठवीं शताब्दी। अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल है सातवीं शताब्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता में क्यूरेटर की नियुक्ति हुई। ऑप्शन ए है 1908 में, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ तिरपन में, ऑप्शन सी है 1824 में, ऑप्शन डी है 1819 में। अजंता में क्यूरेटर की नियुक्ति हुई 1908 ईस्वी में, ठीक है। और वो क्यूरेटर का नाम था नारायण एकनाथ, ठीक है। क्या नाम था क्यूरेटर का? नारायण एकनाथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के चित्रकारों ने पीला रंग बनाया था। ऑप्शन ए है वनस्पति से, ऑप्शन बी है खनिज पदार्थों से, ऑप्शन सी है संख्या से, ऑप्शन डी है इन सभी को मिलाकर। अजंता के चित्रकारों ने पीला रंग संख्या से बनाया था, ठीक है, संख्या की भस्म से बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता में कितने प्रकार की रे, रेखा शैली का प्रयोग किया गया? वही क्वेश्चन है, फिर से रिपीट हुआ है। अजंता में 20 प्रकार की रेखा शैली का प्रयोग हुआ है चित्रण पद्धति में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के चित्र निर्मित हैं। ऑप्शन ए है कांच पर, ऑप्शन बी है जमीन पर, ऑप्शन सी है कैनवस पर, ऑप्शन डी है भित्ति पर। अजंता के चित्र निर्मित हैं भित्ति पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की गुफाएं स्थित हैं। तो अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। अजंता में कितने प्रकार की गुफाएं हैं? अजंता में कितने प्रकार की गुफाएं हैं? ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है तीन, ऑप्शन सी है चार, ऑप्शन डी है उनतीस। तो अजंता में दो प्रकार की गुफाएं हैं, ठीक है, चैत्य और विहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफाओं की भित्ति चित्रों की अनुकृतियां सर्वप्रथम किस अंग्रेज चित्रकार द्वारा बनाई गई? तो किसने बनाया सर्वप्रथम? रॉबर्ट गिल ने बनाया, ठीक है, रॉबर्ट गिल ने बनाया था। और कब बनाया था? 1844 ईस्वी में बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छदन जातक की कथा का वर्णन है। ऑप्शन ए है गुफा नंबर एक में, ऑप्शन बी है गुफा नंबर दस में, ऑप्शन सी है गुफा नंबर तीन में, ऑप्शन डी है गुफा नंबर नौ में। छदन जातक की कथा का वर्णन होता है गुफा नंबर दस में। गुफा नंबर दस में जो है वो सर्वश्रेष्ठ इसका चित्रण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्सरा नामक चित्र अजंता की किस गुफा में है? ऑप्शन ए है गुफा नंबर दस, ऑप्शन बी है गुफा नंबर पंद्रह, ऑप्शन सी है गुफा नंबर सत्रह, ऑप्शन डी है गुफा नंबर अठारह। तो अप्सरा नामक चित्र अजंता की गुफा नंबर सत्रह से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की गुफाएं निम्न में से कहाँ पर स्थित है? तो अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित है। यहाँ औरंगाबाद सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेस्को सेको तकनीकी भारत की किस चित्रण शैली से संबंधित है? ऑप्शन ए है पहाड़ी चित्रण शैली, ऑप्शन बी है अजंता चित्रण शैली, ऑप्शन सी है आधुनिक चित्रण शैली, ऑप्शन डी है प्रागैतिहासिक चित्रण शैली।
तो फ्रेस्को सेको तकनीक अजंता चित्रण शैली से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की चैत्य गुफा थी। ऑप्शन ए है पूजा उपासना का स्थान, ऑप्शन बी है बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थान, ऑप्शन सी है स्नान स्थल, ऑप्शन डी है आमोद प्रमोद का स्थान। और अजंता की चैत्य गुफा पूजा उपासना का स्थान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता में गुफाओं की कुल संख्या कितनी है? ऑप्शन ए है 20, ऑप्शन बी है 27, ऑप्शन सी है 30, ऑप्शन डी है 35। तो अजंता गुफाओं में कितनी संख्या है? गुफा की 30 है, ठीक है। अजंता में गुफाओं की कुल संख्या 30 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता का चित्र माता पुत्र की संख्या गुफा में चित्रित है। ऑप्शन ए है 10, ऑप्शन बी है 16वीं, ऑप्शन सी है 17वीं, ऑप्शन डी है पहली। तो माता पुत्र का चित्र या राहुल समर्पण का चित्र अजंता की गुफा संख्या 17 से प्राप्त हो, 17वीं से प्राप्त होता है, ठीक है, 17 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की किस गुफा में हंस जातक चित्र है? ऑप्शन ए है गुफा संख्या 17, ऑप्शन बी है गुफा संख्या 16, ऑप्शन सी है गुफा संख्या 10, ऑप्शन डी है गुफा संख्या 9। तो अजंता की किस गुफा में हंस जातक चित्रित है? 17वीं नंबर में, ठीक है, गुफा संख्या 17 में। तो ठीक है, गुफा संख्या 17 में इसका चित्रण हुआ है। देखिए, गुफा संख्या 17 में सर्वाधिक चित्र प्राप्त होते हैं और गुफा संख्या 17 को चित्रशाला या राशि चक्र के नाम से भी जाना जाता है। और अजंता की गुफा संख्या 17 में सर्वाधिक जातक कथाओं का अंकन प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का उपदेश था। ऑप्शन ए है चरत मिथ्यते बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, ऑप्शन बी है बुद्धम शरणम गच्छामि, ऑप्शन सी है कलयति स्वरूपम आवेशयति वस्तूनि वा, ऑप्शन डी है कला नाम प्रवरम चित्रम। तो गौतम बुद्ध का उपदेश था चरत मिथ्यते बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता में कितनी जातक कथाएं चित्रित हैं? ऑप्शन ए है 548, ऑप्शन बी है 547, ऑप्शन सी है 347, ऑप्शन डी है 550। अजंता में पाँच जातक कथाएं चित्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता चित्रकला का माध्यम क्या है? ऑप्शन ए है तैल रंग माध्यम, ऑप्शन बी है जल रंग माध्यम, ऑप्शन सी है फ्रेस्को तकनीक, ऑप्शन डी है टेम्परा माध्यम। अजंता चित्रकला का माध्यम टेम्परा माध्यम था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार गुफाओं को कहा जाता है। ऑप्शन ए है चैत्य, ऑप्शन बी है कमरा, ऑप्शन सी है संघाराम, ऑप्शन डी है स्तूप। तो बिहार गुफाओं को संघाराम कहा जाता है, ठीक है। बिहार गुफा का निर्माण बौद्ध भिक्षुओं के निवास के लिए करवाया गया था, जिसे संघाराम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता भित्ति चित्रों की रचना किस राजवंश के शासनकाल में हुई? ऑप्शन ए है मौर्य, ऑप्शन बी है वाकाटक, ऑप्शन सी है शुंग, ऑप्शन डी है पल्लव। अजंता भित्ति चित्रों की रचना वाकाटक राजवंश के शासनकाल में हुई, ठीक है, यहाँ वाकाटक सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह सिद्ध है कि अजंता चित्रों में बौद्ध धर्म के दोनों मतों मत निरूपित है, हीनयान मत व महायान मत। महायान के दर्शन से संबंधित निम्न कथन दिए जा रहे हैं। आ है, वे बुद्ध की दिव्यता में विश्वास करते थे, सही है। बा है, वे बुद्ध व बोधिसत्वों के अनुग्रह व सहारे से सभी के मोक्ष की कामना करते थे, ये भी सही है। सा है, वे बुद्ध व बोधिसत्वों की उपास्य मूर्तियों को पूजते थे, सही है ये भी। द है, इन उनके दो प्रमुख दार्शनिक मत, मत थे, माध्यमिक एवं योगाचार, तो ये भी सही है। चलिए इसके ऑप्शन देखते हैं। तो यहाँ ऑप्शन डी उपरोक्त सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफाओं की कुल संख्या है। ऑप्शन ए है 21, ऑप्शन बी है 29, ऑप्शन सी है 33, ऑप्शन डी है 35। तो अजंता गुफाओं की कुल संख्या 29 है। वैसे तो अजंता गुफाओं की संख्या 30 है, ठीक है, पर यहाँ ऑप्शन में 30 नहीं है, 29 यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की गुफा संख्या 17 में कौन सा प्रसिद्ध चित्र स्थित है? ऑप्शन ए है गृहत्याग, ऑप्शन बी है माता पुत्र, ऑप्शन सी है बोधिसत्व पद्मपाणि, ऑप्शन डी है भावमग्न।
तो अजंता की गुफा संख्या सत्रह का चित्र है माता पुत्र का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंस जातक अजंता की किस गुफा में है? तो हंस जातक अजंता की गुफा संख्या सत्रह में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेस्को ब्यूनो प्रविधि परिभाषित की जाती है। ऑप्शन ए है किसी भी भित्ति पर रंग लगाकर बूनो प्रविधि है। ऑप्शन बी है किसी भी प्रकार के रंगज ताजी भित्ति पर लगाना ब्यूनो है। ऑप्शन सी है विशेष प्रकार से तैयार प्लास्टर भित्ति पर भूमिज प्राकृतिक रूप से प्राप्त रंग लगाना ब्यूनो प्रविधि है। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विशेष प्रकार से तैयार प्लास्टर भित्ति पर भूमिज यानी कि प्राकृतिक रूप से प्राप्त रंग लगाना बूनो प्रविधि है, ठीक है। इस क्लास में यूथ कंपटीशन चैप्टर फोर के हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.